भारत और बांगलादेश के बीच आज पांचवा निदहस T20 ट्रोफी का पांचवा मैच खेला जाना है ऐसे में भारती टीम और बांगलादेश दोनों ही टीमों के लिए बहुत ज़रूरी होगी जीत जी हाँ, आपको बता दें कि पिचले मैच में शिलंका को हराकर भारत फाइनल में अपनी राह लगभुत पक्की कर चुका है लेकिन आज जीत के साथ भारत फाइनल में पहुच जाएगा आपको बता दें कि बांगलादेश ने भी पिछले मैच में शिलंका को 215 रनका लक्ष हासिल करकर पस्त कर दिया ऐसे में बांगलादेश के भी होसले काफी बुलंद हैं तमीम इकबाल, लिटॉन दास और मुश्विकर रहीं शांदार फॉर्म में हैं ऐसे में भारती टीम कॉंबिनेशन काफी निर्भर करेगा रोहीच शर्मा पर आपको बता दें कि भारत का सेम कॉंबिनेशन अभी तक चार मैचों में खेला है लेकिन अभी तक रोहिच छर्मा ने सिर्फ एक फेर बदल किया है और वो फेर बदल था कि एल राहुल को शामिल किया जाना और रिशाप पन्त को टीम से बाहर बैठना पड़ना लेकिन अब इस मैच में भारती टीम जीत के साथ फाइनल में पहुचना चाहेगी ऐसे में बहुत कम चांसे हैं कि भारती टीम कोई भी चेंज करेगी आपको बता दें कि भारती टीम की ओर से ओपनिंग कप्तान रोहिच शर्मा और शिखर धवन करेंगे तीन नमबर पर बल्लेबाजी करने सुरेश रहना आएंगे जो कि टीट्वेंटी फॉर्मेट के सबसे बहतरीन बल्लेबाज है चार नमबर पर पिछले मैच की तरह केल रहुल को ही मौका दिया जाएगा और उसके बाद फिनिशर की भिनिका में शांदार पर फॉर्म कर रहे मनीश पांडे को 5 नमबर पर बुलाया जा सकता है दिनेश कार्तिक की पिछले मैच की 49 रनों की मैच विनिंग पारी पर उन्हें 6 नमबर पर मौका दिया जा सकता है ऐसे में अगर गेंदबाजों की बात की जाए तो भारत एक का ओल्राउंडर और चार रेगूलर गेंदबाजों के साथ उतरेगा जिसमें विजय शंकर का शांदार फॉर्म और उसके साथ शारदु ठाकूर और जदेव नाटकट की जोड़ी पेस गेंदबाजी को संभालेगी और उसके बाद अगर स्पिन आकरिमन की बात की जाए तो वाशिंग्टन सुन्दर और यजविंदर चहल काफी अच्छा काम क इस सेम प्लेइंग 11 कॉंबिनेशन के साथ उतरेगा नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स टेस्क रिपोर्ट